आप अपने किचन में कौन सा वाला गरम मसाला यूज़ करते हैं, पैकेट वाला या फिर आप इस तरह से होममेड गरम मसाला बनाते हैं? अगर आप पैकेट वाला करते हैं तो आज से ही बंद कर दीजिए, क्योंकि उसमें होते हैं हार्मफुल प्रिजर्वेटिव जो कि मसाले को लंबे समय तक अच्छा बनाए रखने के लिए उसमें मिलाए जाते हैं। काफ़ी मात्रा में केमिकल और कलर वगैरह मिलाए जाते हैं जो कि हमारे हेल्थ को काफ़ी नुकसान पहुंचाते हैं। तो आप भी इस तरह से आसानी से गरम मसाला घर पे बना सकते हैं। यहाँ पे मैंने कुछ खड़े मसाले ले लिए जिसमें है तेज पत्ता, साथ में है दालचीनी और इसी के साथ में है बड़ी वाली काली इलायची जिसे बोलते हैं, और इसमें है इस तरह से चक्रफूल और और भी कुछ ये चीज़ है जिसका मुझे नाम नहीं पता है। अगर आपको नाम पता हो तो कमेंट करके ज़रूर बताना। इसके साथ है एक जायफल, और ये मैंने जो 100 ग्राम का पैकेट आता है पैक मस, मतलब खड़े मसाले का वो लिया है। और इसके अंदर है काफ़ी सारी काली मिर्च और लौंग भी है काफ़ी सारी इसके अंदर, और एक बारीक वाला जीरा है। तो इस तरह से ये आता है। इस तरह से आप घर पे बना सकते हैं। आप अलग-अलग भी ले सकते हैं या फिर साबुत जो खड़े मसाले का पैकेट बाज़ार में इजीली मिल जाता है, डी मार्ट वगैरह में भी मिलता है, या फिर ग्रोसरी आइटम की जो स्टोर होती है उस पर भी मिल जाता है। तो आप वहाँ से इस तरह से जो है ना साबुत मसाले ले सकते हैं और इन्हें पीस कर बना सकते हैं, क्योंकि पैकेट वाले मसाले अच्छे नहीं होते हैं और वो किस क्वालिटी के मसाले उसमें यूज़ किए गए हैं वो भी हमें पता नहीं चलती है। इस वजह से आप इस तरह से लेंगे तो आप अच्छे से जो गरम मसाला ना बना पाएंगे और इसका जो फ्लेवर होता है ना वो भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग होता है। वैसे तो गरम मसाले का यूज़ ज़्यादा नहीं करना चाहिए, लेकिन बहुत सारी डिशेस ऐसी होती है जिसमें जनरली गरम मसाले की नीड होती ही होती है। तो इसलिए गरम मसाला किचन में होना बहुत ज़रूरी होता है। कोई भी सब्जी हो उसमें ये जान डाल देता है। तो यहाँ पे हमें इसे ड्राई रोस्ट करना है। यहाँ पे मैं तेज़ पत्ता को थोड़ा सा तोड़ रही हूँ, क्योंकि जब हम इसे मिक्स कर रहे हैं मतलब चला रहे थे ना तो दिक्कत आ रही है, बार बार बाहर जा रहे थे पेन के, तो इसलिए मैंने सारे तेज़ पत्ता को इस तरह से हाथ से तोड़ दिया। अभी बारिश का भी मौसम है तो मसालों में थोड़ी सीलन है, तो इनमें जो भी मॉइस्चर है इसे ख़त्म कर देना है। और इसके साथ ही इसे हल्का सा भुनने से ये बेनिफिट होगा कि इन सारे मसालों में है ना अपना एक ऑयल होता है, अपनी फ्रेगरेंस होती है। तो जब हम इसे हल्का सा आ, मतलब भुनेंगे ना तो इसकी जो फ्रेगरेंस है वो निकल के अच्छे से आएगी और इसका जो टेस्ट है ना काफ़ी बढ़ जाता है। तो इसलिए हमें इसका मॉइस्चर भी ख़त्म कर लेना है, पीसने में भी आसानी हो जाएगी और ये जो इसकी खुशबू है ना और अच्छे से निकल के आएगी। तो मसाले हल्के से रोस्ट हो गए, जलाने बिल्कुल भी नहीं है, बस इनकी अच्छे से खुशबू आने लग जाए ना इतना ही आपको इन्हें भुनना है। तो अभी अच्छे से ये भुन गए तो इन्हें हमें क्या करना है, निकाल लेना है। तो अभी देख सकते हैं आप हल्का हल्का सा इनमें से धुआं निकल रहा है, तो बस इतना ही काफ़ी है। गैस की फ्लेम को हम ऑफ़ कर देंगे और इन्हें कोई भी थाली या बर्तन में निकाल लेंगे जिससे कि ये बिल्कुल ठंडे हो जाएं। तो रूम टेम्परेचर पे आने देंगे हम इन्हें। तो थोड़ी देर हम इन्हें फैला के और इसी तरह से रख देंगे ताकि ये अच्छे से जो है ना ठंडे हो जाएं।
और उसके बाद में हम इन्हें पीस लेंगे। तो अच्छे से हमें पीस लेंगे और इस तरह से ये गरम मसाले को हमें साल भर स्टोर भी कर सकते हैं। जो जायफल है ना, इसे तोड़ लेना है क्योंकि पूरा है, हो सकता है मिक्सर के जार में जाके और कोई प्रॉब्लम क्रिएट करे तो इसे आपको तोड़ लेना है। मैंने इसको तोड़ लिया था और अभी ये ना ठंडे भी हो गए हैं। तो अब हम बीच वाला जो जार होता है ना, मिक्सर का मिक्सर का मीडियम वाला जार, उसमें डाल देंगे और इसे अच्छे से पीस लेना है। बिल्कुल फाइन पीस के तैयार कर लेंगे ताकि किसी भी सब्ज़ी वगैरह में, जिस भी डिश में हम इसे यूज़ करें तो इसका कोई भी बड़ा पार्टिकल ना हो और ये मुंह में ना आए। इस तरह से हमें इसे पीस लेना है। बहुत ही आसानी से पीस जाते हैं क्योंकि जब हम इसे अच्छे से ड्राई रोस्ट कर लेते हैं, जो भी इनका मॉइस्चर होता है वो ख़त्म हो जाता है, तो इसे पीसने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आती है। तो देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से खुशबू आ रही है घर, पूरे घर में और काफ़ी अच्छे से पिस गया है। अगर आप चाहें तो इसे छान सकते हैं, लेकिन मैं नहीं छानती हूँ। ऐसे ही बस इसे हम भर के और स्टोर करके रख लेंगे, छानने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर आपका मन हो या फिर आपको लग रहा हो कि अच्छे से नहीं पिसा है तो आप छान भी सकते हैं। आप किसी भी इस तरह से शीशी में या बोतल में इसे मतलब कांच के जार में भर के रख सकते हैं। साल भर तक भी ये ख़राब नहीं होता है और जब भी मैं मंगाती हूँ इजीली साल भर चल जाता है। तो इस तरह से हमारा गरम मसाला बन के रेडी हो गया है मिनटों में ही। तो आप भी इसे ट्राई करना, बहुत ही अच्छा रहता है। और पैकेट वाले गरम मसाले अगर यूज़ करते हो उसे आज ही यूज़ करना बंद कर देना। Thank you for watching.